बच्चों में दे रखा है टॉल्वीन इथाइल बेंजीन बेंजाइल एलकोहल एंड बेंजरली हाइड हमें एक आ गया है दे ऑन ऑक्सिडेशन बाइ स्ट्रॉंग ऑक्सिराइजिंग एजेंट फॉर्म वाट कमपाउंड अब बच्चों यहां पर काम की चीज़ क्या है कि व अलकाइल ग्रोप अडेश्ट है इड विल कनवर्ड डेट आर डू सी ओएच आर किसमें जाएगा बच्चों सी ओएच में जाएगा as long as r is not 3D समझा रहे है नहीं आ रहे है बच्चों अनलेस आर इस सी डिगरी आर गैट्स कनवर्डिट तो सी ओएच यू गैट बेंजोई कैसे वह आर कुछ भी हो सकता है as long as it is not 3D तो यह तोनों सी ओएच देंगे बेंजोई कैसेड देंगी अब एक और काम की चीज़ रियलाइज करो तो यह दोंट आप रिमेंबर फॉर इ पढ़ा है बेंजीन से डू यू रिलाइज जब यह ऑक्सिडाइज होगे सी ओएच में जा रहा होगा तो यहां पर पहले एलकेन को ऑक्सिडाइज करतों क्या बनता है एलकोहल इससे जो एलकोहल बनेगा वो क्या बनेगा बच्चों यही तो बनेगा I mean this is the intermediate product when toluene is getting converted to benzoic acid समझ्यों आ रहा है नहीं आ रहा है बच्चों इस इंटरमीडेट प्रोड़क्ट जो हमारा इस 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 इंटरमीडेट प्रोड़क्ट जो हमारा बनता है when toluene is going to benzoic acid तो ओविस सी बात है अगर यह मिथाइल ग्रूप सी ओएच में कनवर्ट हो सकता है तो एलकोहल भी ऑक oxidation होता है एलकाइल ग्रूप का पहले एलकेन जाता है एलकोहल में एलकोहल जाता है एल्डी हाइड में और एल्डी हाइड जाता है एसिड में और अगर हमारा एलकेन से एलकोहल बना और एलकोहल से एल्डी हाइड के बजाए कीटोन बना तो कीटोन काइंड आफ रजिस ऑक् एल्कोहल से एल्डी हाइड या कीटोन और अगर एल्डी हाइड है that gets converted to acid बच्चे समझ आ रहा है नहीं आ रहा है गाईज इज़ एनीवेग कमिंग बैक to the question अभी हमने बेंजाइल एल्कोहल को देखा it will be converted to acid और उसको इसको जब oxidize करोगे तो next prod क्या बन रहा होगा बैंजली हाइड मतलब basically try to understand के हमारा पहले टॉल्वीन जाएगा बैंजाइल एल्कॉल में बैंजाइल एल्कॉल से जाएगा बैंजली हाइड में और बैंजली हाइड से जाएगा बैंजोई कैसल तो डू यू रिलाइज और नॉट कि इन चारों को इन चारों reactants को अगर तूम oxidize कर तो यू उसे इन श्रॉंग oxidizing agent like K-Amino4 it will get converted to benzoic acid this is the only prod that will be formed this is the prod that will be formed when you oxidize any of the four reactants given to us समझ्यों आरहे नहीं आरहे बच्छों clear हुई ये चीज़ा नियु हुई गाइस गड़